Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम बनाएंगे hyderabadi chicken biryani, इसके साथ onion raita की recipe. बहुत ही डिलीशियस बनती है, आसानी से बना सकते हैं। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको पसंद आएगी। आप भी परफेक्ट से recipe बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए ताकि बिना डाउट के आप भी बना सके। फिर किस बात की देरी फ्रेंड, चलो चिकन dum biryani बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए 500 ग्राम चिकन ले लेंगे। चिकन को अच्छे से क्लीन करके ले लीजिए। अब एक बड़ा मिक्सिंग बाउल लेके इसमें एक कप जितना दही ऐड कर लेंगे। hyderabadi biryani इसमें ज़्यादा दही की यूज़ करते हैं, दही पतला नहीं रहना है, थोड़ा गाढ़ा ही ले लीजिए। hyderabadi biryani इसमें टमाटर का यूज़ नहीं करते हैं। अब ये दही में एक से डेढ़ टीस्पून जितना लाल मिर्ची पाउडर तीखे के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, एक टीस्पून मैं यहाँ पे biryani मसाला ऐड कर रही हूँ। यह ऑप्शनली है, आपके पास होगा तो ज़रूर डाल लीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं है, गरम मसाले को थोड़ा एक्स्ट्रा डाल लीजिए। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। आप जैसा खाते हैं नमक वही हिसाब से डाल लीजिए। एक टेबलस्पून नींबू का जूस ऐड कर लेंगे। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स होने तक मिक्स कर लेंगे। अब ये मिक्स होने के बाद अब इसमें चिकन ऐड कर लेंगे। चिकन ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर दीजिए। hyderabadi biryani दो तरीके में बनाया जाता है, कच्ची गोश्त की biryani, पक्की गोश्त की biryani. हम पक्की गोश्त की biryani बना रहे हैं, इसको ज़्यादा मैरिनेट करने की ज़रूरत नहीं है। एक पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे, तब तक अगला प्रोसेस देखेंगे। यहाँ पे मैं 500 ग्राम बासमती राइस ले ली थी। अब ये चावल को अच्छे से धो लेंगे दो से तीन बार। ये चावल को अच्छे से धोने के बाद पानी फेंक देंगे। दो से तीन बार मैं ये चावल को अच्छे से क्लीन करके पानी फेंक दी थी। अब दोबारा से पानी डाल के 15 से 20 मिनट के लिए चावल को भिगो के रख लेंगे। तब तक अगला प्रोसेस देखेंगे। एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन गर्म होने के बाद आधा कप जितना ऑयल ऐड कर लेंगे। ये ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। मैं लास्ट में थोड़ा सा घी ऐड कर देती हूँ। अब घी की क्वांटिटी बढ़ा के डालना चाहे तो ऑयल की क्वांटिटी थोड़ा कम कर लीजिए। मैं यहाँ पे आधा कप ले ली थी, तो आप one by fourth cup oil, one by fourth cup घी भी ऐड कर सकते हैं। अब ये ऑयल गर्म हो गया है। इसमें दो तेज पत्ते, छोटे हैं इसलिए मैं दो तेज पत्ते डाल रही हूँ। एक दालचीनी की पीस, तीन से चार लौंग, तीन से चार इलायची ऑयल में ऐड कर देंगे। कुछ सेकंड के लिए ये खड़े मसालों को फ्राई कर लेंगे। अभी फ्राई करने के बाद दो मीडियम साइज कटी हुई प्याज ऐड कर लेंगे। अभी प्याज को चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक मीडियम या हाई फ्लेम पे रख के फ्राई कर लेंगे। प्याज जल्दी कलर चेंज होने के लिए प्याज में थोड़ा सा नमक डालेंगे तो जल्दी कलर चेंज हो जाएगी। मैं चिकन में करेक्ट डाली थी इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। चिकन में थोड़ा कम डालेंगे तो आप प्याज में डाल सकते हैं। अभी देखो गोल्डन ब्राउन कलर में आ गई है प्याज। अब इसमें ऐड कर देंगे एक से डेढ़ टेबल स्पून जितना अदरक लहसुन पेस्ट। अभी अदरक लहसुन पेस्ट को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे चलाते हुए। अभी फ्राई हो गया है अदरक लहसुन पेस्ट भी।
ये मैरिनेट करके रखे हुए चिकन को ऐड कर लेंगे। अभी चिकन ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक चिकन को पकाएंगे। ये मसाले से ऑयल अलग होने तक हम चिकन को पकाना है। मीडियम या हाई फ्लेम पे रख के पका सकते हैं। हाफ टी स्पून जितना इलायची पाउडर डाल लीजिए, फ्लेवर अच्छा सा रहेगा। अब ये चिकन को ढक के पकाएंगे। मैं मीडियम फ्लेम पे रख के पका देती हूँ, आपको जल्दी होगा तो हाई फ्लेम पे रख के भी पका सकते हैं। चिकन को सारा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस 80% तक हम चिकन को पकाएंगे। बीच में एक बार ढक्कन निकाल के एक बार मिक्स कर दीजिए। मिक्स करके दोबारा से ढक के चिकन को पकाएंगे। ये मसाला ऑयल से अलग होने तक हम पकाएंगे। आपके पास टाइम होगा तो मीडियम फ्लेम पे रख के चिकन को पका लीजिए, इससे टेस्ट अच्छा लगेगा चिकन का। अभी देखो मसाला ऑयल से अलग हो गया है, चिकन भी सेवेंटी एटी परसेंट पक गया है। अब थोड़ा कच्चा है। ये चावल हम दम करने के टाइम अच्छा सा पक जाएगा ये चिकन भी। अब ये ढक के मैं चिकन को साइड में रख देती हूँ। नेक्स्ट हम चावल बनाएंगे। अब इस साइड में रख देती हूँ मैं चिकन को और दूसरा पैन ले लेंगे। अब पैन में पानी ऐड कर लेंगे चावल पकाने के लिए। पैन में पानी ऐड कर देंगे। अब ये पानी में खड़े मसाले ऐड कर लेंगे। एक टीस्पून जितना शाही जीरा, एक से दो तेज पत्ते, एक दालचीनी का पीस, तीन से चार लौंग, तीन से चार इलायची ऐड कर देंगे। एक टीस्पून जितना ऑयल ऐड कर लीजिए। ऑयल डालने से चावल अच्छे से खिले खिले होते हैं, चावल चिपकते नहीं हैं। गैस ऑन करके ही है, हाई फ्लेम पे रख लीजिए। दो से तीन हरी मिर्च ऐड कर लेंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और थोड़ी सी पुदीने के पत्ते ऐड कर दीजिए। अब गैस को हाई फ्लेम पे ही रख के पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। पानी गर्म होने के बाद हम भिगो के रखे हुए चावल को ऐड कर लेंगे। हाई फ्लेम पे रख के चावल को पकाएंगे। चावल को सारा पकाना नहीं है, 70 टू 80 परसेंट तक चावल को पकाएंगे। चावल के लेयर्स दो डालना है biryani में। 70 परसेंट एक लेयर डालेंगे और 80 परसेंट एक लेयर डालेंगे।
चावल पकाने के टाइम थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए, क्योंकि चावल आप ज़्यादा पका के biryani बनाएंगे तो biryani बिल्कुल खिला खिला नहीं आएगी, सब नरम हो जाएगा चावल, तब सही से biryani नहीं बनेगी। अब ये चावल अच्छे से पकने लगे ही बीच बीच में चलाते रहिए। ये चावल को 70% तक हम पकाएंगे। थोड़ा कच्चा रहने के टाइम ही हम चावल को निकाल देंगे। चावल में आप ऑयल ज़रूर डाल लीजिए, इससे चावल चिपकते नहीं हैं, इस बात की ध्यान रख लीजिए। अब बिल्कुल ऑयल को अवॉइड नहीं कीजिए। अब ये तेज पत्ते को निकाल देती हूँ, आप चाहे तो रख सकते हैं।
ये चावल 60% तक तो पक गए हैं और एक दो मिनट में 70% पक जाएंगे। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। एक साइड चावल पकते रहेंगे तब तक हम अगला प्रोसेस देखेंगे। ये चिकन में थोड़ा सा ऑयल है, ये ऑयल को अलग से हम निकाल देंगे। आप चाहे तो रख सकते हैं, मैं निकाल देती हूँ। ये ऑयल को ऊपर से डाल दूंगी, इसलिए मैं ये चिकन से ऑयल को निकाल देती हूँ ये मसाले से। देखो ये ऑयल को निकाल देती हूँ मैं। ये बाउल में मैं ऑयल को निकाल ली थी, साइड में रख देंगे। अब ये चिकन मसाले में ऐड कर लेंगे थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता और थोड़ा सा कटा हुआ पुदीना ऐड कर लेंगे। अब ऐड करने के बाद चावल का लेयर ऐड कर लेंगे। चावल ये 70% तक पक गई ही। एक चावल का लेयर ऐड कर लेंगे। एक साइड चावल पकते ही रहना है क्योंकि 80% का लेयर हम दूसरा डाल लेंगे। अब 70% का चावल का लेयर डालने के बाद अब नेक्स्ट हम दूसरा लेयर ऐड कर लेंगे। ये 80% पका हुआ चावल का लेयर ऐड कर लेंगे। देखो एक साइड चावल पकते ही रहना है। अब ये चावल से सारा पानी निकाल दीजिए, बिल्कुल पानी रहे ही रहना है। पानी होगा तो चावल भी नरम हो जाएगा, तो इस बात की ध्यान रख लीजिए। biryani पकाने के टाइम चावल पे अच्छा सा ध्यान रखना है डालने के टाइम। biryani बनाने के टाइम अब सारे स्टेप करेक्ट करके ये चावल के टाइम आप गलती कर देंगे तो biryani सही से नहीं बनेगी, तो ध्यान से आप चावल को पका लीजिए। अब ये निकाल के रखे हुए मसाले से मैं ये ऑयल को ऐड कर देती हूँ। ये येलो फूड कलर है, ये ऑप्शनल ही है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। और ऊपर से थोड़े से धनिया पत्ता और पुदीने को ऐड कर लेंगे और घी को भी ऐड कर देती हूँ मैं। 2 से 3 टीस्पून जितना घी ऐड कर लेंगे। biryani में घी डालेंगे तो ही टेस्ट अच्छा लगेगा। आप अच्छा सा घी खाते होंगे तो ऑयल डालने के टाइम ही ऑयल की क्वांटिटी थोड़ा कम करके घी की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा लीजिए। अब एक चम्मच लेके हम इसी तरह होल्स कर लेंगे। इसी तरह करने से भाप अच्छा सा ऊपर तक आएगी, जो ऊपर का लेयर है चावल का वो भी अच्छा सा पक जाएगा। अब ये ढक देंगे। आप भी इसी तरह का ढक्कन यूज़ करते होंगे तो आप ये होल को ज़रूर कवर कर दीजिए, नहीं तो सही से दम नहीं होगा। मैं यहाँ पे एल्यूमिनियम फॉइल से ये कवर कर देती हूँ, आप चाहे तो आटा भी लगा सकते हैं। अब गैस को ऑन कर देंगे। गैस के फ्लेम को फर्स्ट 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख दीजिए। 3 से 4 मिनट के लिए लो फ्लेम पे रख के ये biryani को दम कर देंगे।
पाँच से छः मिनट के बाद गैस को ऑफ़ कर देंगे। गैस को ऑफ़ करने के बाद ढक्कन बिल्कुल नहीं निकालना है और एक पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक और भी चावल अच्छे से खिला खिला बनता है। अब ये biryani निकालने में पाँच से दस मिनट का टाइम तो लग जाएगा। तब तक हम onion raita बना लेंगे। onion raita बनाने के लिए एक मिक्सिंग बाउल ले लीजिए, उसमें कटी हुई प्याज ऐड कर लेंगे। एक मीडियम साइज़ कटी हुई प्याज है। अब ये प्याज को आप इसी तरह भी कट कर सकते हैं, छोटे छोटे पीस जैसा भी कट करके डाल सकते हैं। अब ये प्याज में पानी ऐड कर देती हूँ मैं। एक बार ये प्याज को अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि हम इसी तरह प्याज को कट करके धो के डालने से रायता अच्छा सा बनता है। ये जो प्याज के लेयर्स है इसी तरह खिले खिले हो जाएँगे, तब रायता अच्छा दिखता है खाने में। तो चाहे तो आप ये स्टेप कर सकते ही, नहीं तो अवॉइड कर सकते हैं, डायरेक्ट ही आप प्याज को यूज़ कर सकते हैं। अब ऐड कर देंगे थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, और चाहे तो इसमें थोड़ा सा पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च, तीखे के हिसाब से हरी मिर्ची कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। अब ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक, आप जैसा खाते हैं वही हिसाब से नमक को ऐड कर लीजिए। एक टीस्पून जितना लेमन जूस, खट्टे के हिसाब से नींबू का जूस को ऐड कर सकते हैं। अब ये अच्छा सा मिक्स कर दें एक बार। मिक्स करने के बाद दही ऐड कर लेंगे। दही ऐड करने के टाइम एक बार दही को फेंट के डाल लीजिए, इसी तरह फेंट के दही को ऐड कर लेंगे। ये दही अच्छा सा घट है, इसलिए मैं थोड़ा पानी ऐड कर देती हूँ। यही बोल में थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स करके डाल देती हूँ। आप पतला दही ले लेंगे तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी अच्छा सा मिक्स कर लेंगे, बनके तैयार हो गया है ये सिंपल onion raita. सिर्फ दो मिनट में तैयार हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मैं ये chicken biryani में सिंपल onion raita बना ली थी। आप चाहे तो आप मन चाहे वेजिटेबल रायता, टमाटो रायता, बहुत तरीके के रायते हैं, आप मन चाहे रायते को बना ले सकते हैं। अभी दस मिनट हो गई हैं, ढक्कन निकाल देंगे। अब राइस को निकाल लेंगे। देखो चावल ये ऊपर का भी हम 80 परसेंट ही पकाए थे, कितना अच्छा सा पक गया है चावल। अभी biryani को निकाल देंगे। देखो कितना चावल खिला खिला बना है, आप देख सकते हैं perfect biryani बनी हुई है। अभी चिकन dum biryani को प्लेट में निकाल लेंगे। बनके तैयार हो गई है hyderabadi chicken dum biryani रायते के साथ। आप चाहे तो इसमें biryani ग्रेवी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। नेक्स्ट अगले वीडियोस में biryani ग्रेवी भी कैसे बनाते हैं देखेंगे। कैसे लगी फ्रेंड्स फिर आज की recipe आप भी ज़रूर ट्राई करिए, बनाइए, खाइए, खिलाइए। कैसे लगी मुझे कमेंट कीजिए। recipe अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली recipe के साथ। Thank you for watching.